हालो फ्रेंड्स आप मुकेश गोयल आई होग कि आप सारे बहुत अच्छे हैं और फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे अपना जो पेपर वन की युनिट 10 है हायर एजुकेशन सिस्टम उच शिक्षा तंतर उसका एक कंप्लीट रिविजन लेंगे फ्रेंड्स बिल्कुल आराम स चित को शांत करके हर एक बात को सुनना है यहां से क्विश्चन आने की बहुत ज्यादा संभावना है जो हम वो हर एक बात को डिस्कुस करेंगे जो इस इनिट के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है तो चलो फ्रेंड्स हम बात करते हैं आपकी जो युनिट नंबर 10 है यु अपनी अप्लिकेशन है जिसका नाम है SWMG सक्सेस विद मुकेश गोयल ठीक है और इसमें पेपर वन का अभी इस एक्जाम के लिए क्रेस कोर्स चल रहा है और अगर आप रजिस्टेशन करवाना चाहते हैं तो रजिस्टेशन करवा सकते हैं और उस वह रिकोर्ड़ेड वी सकते हैं और इसमें पेपर वन का स्टडी मेटेरियल और पेपर टू किसी का अगर इन्वार्मेंटल साइंस है कोड नमबर 89 तो उसके भी रजिस्टेशन ओपन है अगर आप विलिंग है तो आप करवा सकते हैं चलो हम बात करते हैं हाइर एजुकेशन के बारे में बात करते है तो आप हाइर एजुकेशन से क्या मतलब सबसर्प समस्त हो यह बताव पहले तो उच्छ सिक्षा से मतलब क्या सबस्ते हो फ्रेंश वुच्छों कॉन सी जो हम स्कूल के बाद है ना सुरू कर देते हैं वह हाइर एजुकेशन होती है उचीं तो इसमें यह सारे पुछे जाते हैं कि Central University क्विशिन से पूछ लिया State University से डिम टू वी उनिवस्टी से प्राइवेट कर लेते हैं सॉतनतर्ता के बाद कौन कौन से कमीशन आए उसके बारे मिबात कर देते हैं की स्थरह को देखते हैं कि कि इस एवलू discordUSAn सिस्टम का तो कुछ एर्स हैं वह आपको याद रखनी है कि इन एर्स में क्या क्या हुआ यहीं से क्विश्चन आने की संभावना बन जाती है और कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर होने की संभावना है तो हर यूनिट का कंसेप्ट कलियर करने की कोशिश करें ठीक है ना फ्रेंट्स तो सबसे पहले मैं कुछ एर्स बता रहा हूं उनको आप याद रखें एक यह याद रखें 1813 चीक है 1813 ठीक है आपको पता है 1813 में च 1713 में आया ऐसे ऐसे 1813 में भी एक चार्टा रेक्ट आया तो मैं वही उनके बारे में बात करूँ है जहां एजुकेशन सिस्टम के बारे में जो जो बात हुई है तो कुछ एर्स आपको बता रहा हूं इसको कनेक्ट करना आपके सलेबस में तो यह दिया हुआ है कि सवतंतर से पहले के भी ठीक है तो बिल्कुल कनेक्टिविटी बना के रखे 1813 के बारे में बात करेंगे चीक है 1813 के बाद हम बात करेंगे 1835 के बारे में 1854 के बारे में और फिर बात करेंगे 1857 के बारे में पहले इन चार्स के बारे में इन चार जो है 1113, 1835, 1854, 1857 में क्या क्या हुआ ये बात कर लेते हैं यहां से direct question आता है फिर हम बात कर लेंगे उसके बाद 1857 के बाद हम 1902 की बात कर लेंगे 1904 की बात कर लेंगे कि क्या हुआ उसके बाद हम बात कर लेंगे कि 1906 में क्या हुआ, उसके बाद हम बात कर लेंगे कि 1925 में क्या हुआ, उसके बाद हम बात कर लेंगे कि 48-49 में क्या हुआ, उसके बाद 52-52 में क्या हुआ, उसके बाद में 3-5 में UGC का establishment करवा देंगे, फिर UGC को एक statutory body 1956 में बना देंगे, उ पिर इसमें थोड़ा सा अमेंडमेंड हुवा 1976 की बात कर लेंगे उन्नि सो चेस्टर की ठीक है02 हम बात कर लेंगे झानिंकने सब्क्राइबंगे सब्सक्राइब बात कर लेंगे तो यह सारी कनेक्टिविटी म reiterate कर दो स्टर्य कि यहां बात कर्ना के गई कि भारती एजुकेशन पर एक लाग रूपे खर्च करने की बात की गई, यह सबसे पहले इस चार्टर एक्ट में भारती एजुकेशन के बारे में कुछ बात की गई, चीक है, तो आप से सिंपल सा क्विशन पूछा जा सकता है कि ऐसा कोन सा एक चार्ट है या चार्ठर जिसमें ये बात की गई कि भारती एजूकेशन पे एक लाक रुपे की खर्च करने की बात है तो ये 1813 के चार्टर एक्ट में बात की गई चीक है ना और 1835 में 1835 में आपको पता है मेकाले इसने इंग्लिस लेंग्वेज पे बहुत फोकस किया अंग्रेजी भासा को बहुत ही मेकाले ने और अंग्रेजी भासा का जो पर्चलन देख रहे हो इनकी बहुत बड़ी खतरनाक वाली देन कह सकते हैं 1835 में मेकाले का चीक है उसके बाद 1854 में वूट्स डिस्पैच आया क्या आया वूट्स डिस्पैच ठीक है ना वूट्स डिस्पैच याद रखना जिसको मेगना कार्टा बोलते हैं मेगना कार्टा ओफ इंग्लिस लेंग्वेज बोलते हैं वूट्स डिस्पैच आया कब 1854 में और इन्होंने अपने डिस्पैच में क्या लिखा ठीक है ये बास सुनना वूट्स डिस्पैच आया तब भारत के गवर्नर जनरल थे डल हो जी कौन यह अपसे बातें जो मैं बोल ला हूं पूछी जा सकती है अठारा सो चोगन में वूट्स डिस्पैच आया उस टाइम भारत के गवर्नर जनरल थे डल हो जी उन्होंने अपने उसमें क्या लिखा वूट्स डिस्पैच में यानि कि कुछ लेटर लिखा उसमें क्या लिखा प्राइमरी एजूकेशन वर्नाकुलर लैंगवेज वर्नाकुलर लैंग्वेज होना चीए उसके बाद menjadi एइंगली जा बोला गया जो 1884 में आया तो आपकोली एन इर बोची में पूछा जा सकता है कि वूट डिस्पेच आया तब भारत के गवर्नेश जनरल कों ते डल हो जी थे चीख है उसके बाद 1857 में 1857 की करांती याद है आपको चीख है 1857 में तीन कोलेज की स्थापना हुई कहां कहां पे बॉम्बे मदरास और कलकता चीख है ना बॉम्बे मदरास और कलकता याद से कॉलेज की स्थापना हुई बॉम्बे मदरास और कलकता और जो अफिलेटेड का समझते वा अफिलेटेड का कंसेट वह भी 1857 से ही आया है अंसे है उसके बाद में हम बात करें 1902 में 1857 के बाद सिधा हमें करना है 1902 में 1902 और 1904 दो येर याद रखनी है 1902 और 1904 में क्या-क्या हुआ एक्चुली में 1902 में युनिवस्टी और उसके बाद 1904 में इन्डियन युनिवस्टी एक्ट आया तो 1904 में इंडियन उनिवस्टी एक्ट आया एक्चुली में 1902 में और 1904 में आपको पता है भारत के गवर्णर जनरल कोल ते करजन थे कौन थे करजन थे तो करजन ये भी आपसे पूछा जा सकता है ये हर्याना सीविल सर्वीशेज में भी पूछा गया था फ्रेंज एस में आपसे भी पूछा जा सकता है कि जब 1902 का इंडियन उनिवस्टी कमिशन आया तो भारत के गवर्णर जनरल कोन थे करजन थे तो जो इंडियन उनिवस्टी कमिशन आया उससे संतूष नहीं थे करजन तो उसको चेंज करके इंडियन उनिवस्टी एक्ट बना 1904 में तो ये 19 1904 की बात होगी ठीक है तो यह सीधा सीधा आप से पुछा जा सकता है उसके बाद एक यह याद रखना 1925 जो यूजी सी भी कई बार यहां से क्विशन पूछ चुकी है 1925 से क्या हुआ था Association of Indian University की स्थापना हुई AIU Association of Indian University की स्थापना हुई 1925 में यह क्या है Association of Indian University की स्थापना कब हुई 1925 में हुई यह बात आपको ज्यान रखनी है ज्यान रखोगे चलो बहुत बढ़िया उसके बाद में 1925 के बाद में हम सीधा चलते हैं 1925 के दोर के बाद हम चलते हैं सीधा आपको पता है Second World War चला चीक है ना उसके बाद एक तरह से राश्ट्री एजूकेशन के बारे में बात हुई और सार्जेंट रिपोर्ट आई सार्जेंट रिपोर्ट आई सार्जेंट रिपोर्ट रिपोर्ट वो कब आई सार्जेंट रिपोर्ट आई 1945 में यह 44 की गटना थी लेकिन रिपोर्ट 1945 में आई सार्जेंट रिपोर्ट और इसी रिपोर्ट के माद्यम से या इसी रिपोर्ट किसी सफारीश पर रिकमेंडेशन पर किस स्थापना हुई University याद रिखना यह गांकिस कि स्थापना हुई कमिशन नहीं ए जो आप UGC देख रहे हैं Yetcheo कमिटी है ध्यान रखना ये confusion हो जाता है कई लोग ये सोचते हैं या कई सुडेंट जल्दबाजे में गलती ये कर देते हैं कि युनिवस्टी ग्रांट कमिशन की बात कर रहा हूं मैं UGC की नहीं सार्जेंट रिपोर्ट के से ने किसका रिकमेंडेशन किया युनिवस्टी ग्रांट कमिटी की किसका युनिवस्टी ग्रांट कमिटी की और आपको पता है युनिवस्टी ग्रांट कमिटी की सिफारिस हुई उसके बाद 1945 के बाद आपको पता है कि भारत सवतंतर हो गया 1947 में और 1948-49 में एक कमिशन आया, University Education Commission, कौन सा आया? University Education Commission, ठीक है ना? University Education Commission आया, कब आया? 1948-49 में, ठीक है ना? और आप से अभी 2020-22 में ये कुशन पूछा गया था, कि University Education Commission के बारे में क्या थोड़ा सा गुमा के कुशन पूछा गया, कि सवतंतर्ता के बाद सबसे पहले जो एजुकेशन कमिशन आया, उसके अध्यक्स चेर परसन कौन थे, तो आपको पता है, University Education Commission जो सवतंतर्ता के बाद सबसे पहले आया, उसके जो चेर परसन थे, वो कौन थे, राधा कृष्णन, कौन थे, राधा कृष्णन जी थे, ठीक है ना, राधा कृष्णन जी थे, याद रखना, राधा कृष्णन जी, ठीक है, 1948-1949 में जो University Education Commission आया, और जो आज आप UGC देख रहे हो, University Grant Commission, अब जो University Grant Commission का जो रिकमेंड किया था, वो इसी आयोग ने किया था, राधा कृष्णन कमिशन ने, यानि कि जो 1948-1949 में University Education Commission आया, इसी ने UGC की स्थापना का रिकमेंडेशन किया, UGC University Grant Commission की, ठीक है, और इसी की सिफारिश पे आपको पता है, 1953 में, 28 दिसंबर 1953 में, University UGC की आपना हो गई, और 1956 में, 1956 में, UGC है, वो क्या बन गई, आपको पता है, Statutory Body बन गई, साविधिक निकाय बन गई, है ना, 1956 में, UGC क्या बन गई, Statutory Body बन गई, यह इस भी आपको याद रखना, कि UGC का Establishment पूछे, तो 1953 में, 28 दिसंबर, और इसका Statutory Body पूछे, तो क पहला Education Commission आया, सवतंतरता के बाद, उसके बाद आपको पता है, 1952 में, Modiliar Commission या Secondary Education Commission आया, चीक है, कौन सा आया, Secondary Education Commission, Secondary Education Commission कब आया, जिसको Modiliar Commission भी बोलते हैं, यह आया, 1952 में, चीक है, यह आया, 1952 में, Modiliar Commission या Secondary Education Commission, चीक है, इसमें Secondary Education की बात की, चीक है, यह बात हुगी उसके बाद अगर हम बाथ करें, इसके बाद आपको पता है, 64-64 में कोठारी कमिशन आया, कोठारी कमिशन कब आया, कोठारी कमिशन उननिस सो चोन सट और 66 में कोठारी कमिशन आया, यह Year श्याद रखना, क्योंकि ये आपको chronologically set करवाना भी पूछ लेते हैं कि कौन सा कमिशन पहले आया कौन सा कमिशन बाद में आया तो सबसे पहले राधा कृष्णन कमिशन आया उसके बाद मॉडियर कमिशन चीक कोठारी कमिशन हो गया उसके बाद आगे चलते हैं, देखो हम कहां से चले थे, फ्रेंट से एक बार रिलेक्स हो जाए, चितको शान्त करो, 1813 की बात करी, 1835 की बात करी, 1854 की बात करी, 1902 की बात करी, 1904 की बात करी, चीक है न, आप वैसे 1906 को भी बात कर सकते थे, 1906 की बीच में बात कर सकते हो, चार इंसिट्टीट की स्थापना हुई बंगाल नैशनल कोलेज और बंगाल इंसिट्टीट की स्थापना हुई फिर बाद में उनको मर्ज करके जाधवपूर यूनिवस्टी बना दिया गया 1906 की घटना है नेशनल एजुकेशन कमिशन की स्थापना जो हुई 1906 में यह चैटना भी आप वहां एड़ कर सकते हैं चार के बाद ती दो और चार जो करजन वाली बात कर रहा हूं फिर छे की बात होगी ठीक है और इसके बाद हम आगे आए उसके बाद हम आगे आके 1925 की बात की ठीक है ना जहां असोशेशन ओप इंडियन यूनिवस्टी की स्थापना चीक है उसके बाद हमने बात कर ली यूजी सी की बात की ठीक है उसके बाद हमने सेकेंडरी एजुकेशन कमिशन की बात की और कोठारी कमिशन की बात की कोठारी कमिशन कब आया 64 66 में तो यहां तक एयर कुछ जुड़ते जा रहे हैं कि क्या-क्या हो रहा है एजुकेशन से में और 1986 वाली में थोड़ा सा अमेंडमेंट किया गया था संसोधन किया था वह संसोधन किया था आपको पता है 1902 में वह अलग से नहीं थी बस 1986 में संसोधन किया गया और उसके बाद आई यह निव एजुकेशन पॉलिशी 2020 में चीक है तो आप से यह क्विश्चन भी पिछल पुछा जा सकता है और इस टाइम 1968 में आपको पता है हमारे देश के जो परधान मंत्री थे वह कौन थी स्रीमती इंद्रा गांदी जी हमारे देश की उस समय परधान मंत्री थे जब 1968 में पहली नेशनल एजूकेशन पॉलिशी आई तब की बात कर रहा हूं और एक बात और याद रखना इसी एजूकेशन पॉलिशी में 1968 वाली एजूकेशन पॉलिशी में भी याद रखना कि इसमें पहली बार ये बात की गई कि हमारी एजूकेशन पे GDP का 6% खर्च करना है हमारी एजूकेशन पे GDP का कितना परसेंट खर्च करना है 6% खर्च करना है ये बात की ग चलो बहुत बढ़िया बात अब 1968 के और 1986 के घटना पड़ेंगे हम आपको अगर याद हो तो 1975 में 1975 में नैस्टनल अमर्जेंसी लगी थी राश्च्रिय आपातका लगा था आपको पता है चीक है तो उसी दोरान 1996 में 42 समिधान संसोधन हुआ 42 जो constitutional amendment हुआ समिधान संसोधन हुआ उसमें क्या किया गया कुछ राज्य के जो सुची के विशे थे कुछ state list के जो भी विशे थे उनको concurrent list में डाला गया आपको पता है ना कि भारत के समिधान के अंदर 12 schedules है 12 अनुसूचिया है आपको ये बात प अनुसूचिया है जब भारत का समिधान लागू हुआ तो भारत के समिधान में 8 schedules थी और अब भारत के समिधान में 12 schedules है 12 अनुसूचिया है आपको पता है उसमें सब कुछ लिखा हुआ और इस सडेल राज्यों के नाम हो गया schedule two में वेतन की बात होगी, schedule two में सफ़त की बात होगी, schedule four में बात होगी, राज्यावा heraffe में shuto की बात होगी, पांच और च्रह में 5 और 6 में 10 च्छेतरों की बात होगी, अनुसुची seven में, 7 की बात करूँ का, 7 में power या सक्ति के बंटवारे की बात हुई, अनुसुची तो वो सुप्रिम कोट उनका वो देख भी सकती है अभी कारण क्या है इसमें पहले सरुवात में इसमें कुछ भी तरह का आप सुनवाई नहीं थी लेकिन अब है और 11 और 12 के अंदर आपको पता है नगरपालिका के बारे में और गराम पंचायत के बारे में बातें की गई है तो ऐसे है तो हमें यहाँ पर education से संबंदित हमारे काम की है अनुसूची 7 अनुसूची 7 जिसमें पावर के बंटवारे की बात की गई है जहां सक्तियों का विभाजन किया गया है राज्य और के इंदर के बीच तो अनुसूची 7 ही एक ऐसी अनुसूची है जिसके अंदर 7 list है कितमी list है? 7 list है एक तो union list जिसको हम बोलते हैं संग सुची एक state list जिसको हम बोलते हैं राज्य सुची और एक concurrent list जिसको हम बोलते हैं सम वर्ति सुची कौन सी? सम वर्ति सुची तो अब यहां से education से संबंदित question बन सकता है friends आप से पूछा भी जाता है कि education यानि कि शिक् आपको पता है अभी concurrent list का विशे है अभी समवरती सुची का विशे है हमारा जो education है वो लेकिन जब हमारा समिधान लागू हुआ था तो education यानि की सिख्षा वो थी किसका विशे स्टेट लिस्ट का विशे थी लेकिन 1976 में 42 में समिधान संसोधन के तैत यह आप से पूछा जात है कि कब सामिल किया और आपको बताना है in 1976 42 समिधान संसोधन के तहर्त जो state list के कुछ विशों को किसमें से निकाल के स्टेट लिस्ट में से निकाल के concurrentu list में शामिल किया संवरत्थी सुची में सामिल किया जिसमें राज्य और येंदर दोनों नियम बना सकते है और स्टेट लिस्ट में जो भी विशे है उसमें राजय सरकार ही नियम बना सकती है यह आप लोग जानते हो चीक है ना जैसे नेशनल लेवल की घटनाएं होती है जैसे कोई एटम बम की बात होगी यह और होगी यह सब यूनियन लिस्ट के विशे होगे तो कंकरंट का मतब education, forest, weight वाले यह सब किसमें डाले गए हैं हैं अब कंकरंट लिस्ट में डाले गए हैं तो आप education का ध्यान रखने ना आपसे यह कुछन पूछा गया था कि education किस लिस्ट का विशे हैं कंकरंट का कब शामिल किया गया 1976 में शामिल किया गया और यहां लगते लगते एक और 68 के 76 की घटना है इसलिए हमने इसको बीच में स्थान दे दिया अब बात करता हूं मैं 1986 की फ्रेंड्स यहां पे सेकंड एजूकेशन पोलिशी आई आपको पता है द्यूत्य हमारे शिक्षा निती आई इसमें जो योगा वगेरा को जो शामिल किया गया था यह बात ध्यान रखना नवाचार की भी बात इसी में की गई चीक है ना इनोवेटिव प्रोग्राम्स वगेरा होने चीए यह सारी बात 1986 की एजूकेशन पॉलिशी में की गई थी चीक है ना उसके बाद कुछ थोड़ा स सरसोदन इसको 1922 में 1992 में किया गया उसके बाद आपको पता है नेशनल एजूकेशन पॉलिशी हमारी निव एजूकेशन पॉलिशी आ चुकी है दो हजार बीस के अंदर चीक है तो इस नेशनल एजूकेशन पॉलिशी जो निव एजूकेशन पॉलिशी है जो दो हजार बी स्टेज के बारे में पूछ लेते हैं कि कौन कौन सी स्टेज में क्या क्या है पांच में जो है यह जो फाइफ यह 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 फोर यह सुरू के फाइफ यह में क्या है सुरू के फाइफ यह को फाउंडेशनल स्टेज बोला गया है इस स्टेज के अंदर बच्चा तीन साल तो आंगल वाड़ी में खेलेगाँ देगा और दो साल में पहली और दूसरी कर लेगा यानकि इन 5 साल में और स मज़गे ना अंगलवाडी में क्यूंकि को आदट डालने है कि काशल बरता fra fast को कौन सा बोला गया है foundation stage आप से पूछ लेते हैं कि which stage is foundation stage जो पहली सबसे पहली stage है चो 5 साल वाली वो foundation stage है उसके बाद जो यह तीन आ गया यहां दो पढ़ के आ गया तो यहां कौन सा पढ़ेगा तीसरी class चोथी class और पांचवी class तीन क्लास यहां पढ़ेगा न और यह है preparatory स्टेज कौन सी स्टेज है ये प्रिप्रेटरी स्टेज है उसके बाद वो तीन साल जो और आ गए ये तीन साल इस तीन साल में कौन सी करेगा वो चटी साथ में और आठ वी ये कौन सा आ गया यह ना ये मिडल वाला आ गया और फिर चोथा चार साल में पड़ेगा नौवी दस 12- 12 यह secondary stage आगई यह सारी stage के नाम याद रखना है कौन कौन सी stage में कौनकौन सी class करेंगे यह भी आपसे question पूछा गया था और पूछने की पूरी की पूरी संभावना है ध्यान रखना new education policy में आपको पता है Amphile को खतम कर दिया गया है इस बात को भी आप जानते हो और new education policy में अब एक क्या है कि आपको ग्रेजुएशन तीन साल या चार साल की तीन साल की ग्रेजुएशन है उसको दो साल की मास्टर करनी पड़ेगी और चार साल की ग्रेजुएशन है उसको एक साल की मास्टर करनी पड़ेगी ये भी बात है और एक बहुत अच्छी बात इसमें ये है कि माल लो आपने तीन साल का graduation program ले रखा है और आपने एक साल करके वो पढ़ाई छोड़ दी अभी तो क्या है अगर छोड़ दी तो वो एक साल अपना खराब हो जाता है लेकिन new education policy में उस एक साल का भी certificate मिलेगा गोम फिर के आजाईए अगर फिर मन करा तो फिर पढ़ लिजिए आपको वो साल करनी नहीं पड़ेगी वो आपकी count हो जाएगी ये भी बात आप ध्यान रखें तो new education policy के बारे में ये थोड़ी मोटी मोटी बाते आपको ध्यान रखनी है चलो बहुत बढ़िया अब मैं आगे चलता हूँ आगे कुछ-कुछ फिर बात करते हैं कि आगे बात करें आगे अगर हम अब topic उठा लेते हैं कि एंसेंट के बारे में है ना एंसेंट एंसेंट इंडिया में किस तरह की बाते थी प्राचिन भारत में है एंसेंट इंडिया प्राचिन भारत में एजुकेशन से संबंदित प्राचिन भारत में ठीक है ना प्राचिन भारत में एजुकेशन से संबंदित क्या क्या हुआ अगर प्राचिन भारत की बात करते हैं तो आपको पता है प्राचीन भारत में इस सिधा सिधा पूस लेते हैं कि एंसे इंडिया में education का मकसद था मुक्ती चीक है holistic development होना चीए हर तरह से development होना चीए economically, socially, religious हर duties को वो समझे इस रहे के development की बात थी प्राचीन भारत में एक्विशन भी पूछा गया कि प्राचीन भारत में एज्योकेशन का क्या मकस्त था मुक्ति था चीक है ना ये बात आप ध्यान रखें चीक है फ्रेंट्स उसके बाद क्या बात है कि प्राचीन भारत में आपको पता है क्या पढ़ाय जाते थे वेद पूछा जाता है अगर मैं वेदों की बात करूँ वेदों की बात करूँ तो वेद कितने हैं वेद आपको पता है चार वेद हैं और वेदों को शुरूती भी बोलते हैं ये भी ध्यान लगना ये आपसे पूछा जा सकता है भी वेदों को शुरूती भी बोलते हैं पिछले मे बमढ़की जोगताब बगता है उस में फॉचा गया था तो democratic को इकको बनाया गया था थैकलों मुड़ा है तो वेड सेसरी भी बोलते हैं वेड कितने चार है रिड़ा उपते हैं इनी में हैं यह मीटर जो है ठीक है रिगवेदा के अंदर 108 सुक्त है और उसके बाद बात करें हम और रिगवेद को समझ ले के लिए कौनसे ब्रामन गरंद की रचना हुई यह भी आपसे पूछा जा सकता है अगर बात करें सामवेद सामवेद यह हमारा जो भी क्लासिकल म्यूजिक है इंडियर यह सामवेदा से है है ना सामवेद से है और सामवेद को समझने के लिए जो सबसे सामवेद को समझने के लिए जो ब्रामन गरंद था वो पंचविश ठीक है ना पंचविश था यह भी आप याद रख लें शामवेद चीक है उसके बाद मैं बात करू यजुर वेद, यजुर वेद में बात है, यग की बात है, जो करमकांड है, उनकी बात की गई है, तो यजुर वेद को समझने के लिए कौन सा है, गौपत, कौन सा है, यजुर वेद के लिए गौपत नहीं है, अथ्रव वेद के लिए हम गौपत मानेंगे, चोरी, ब्राहमन यजुरवेद के लिए है शत्पत याद रखना शत्पत यजुरवेद के लिए कौन सा है शत्पत है शत्पत है चीक है ना ब्रहामन गरंद जिसकी रचना हुई और गोपत हुई है अथ्रववेद के लिए कौन से वेद के लिए अथ्रववेद के लिए जो सबसे नवीन जाता है अत्रवएद और इसके अंदर ही आयुरवेदा का जिकर हुआ है कौन से वेद में आयुरवेदा का जिकर हुआ है तो यह भी आप ध्यान रखें चलो यह सारी बाते रिविजन कर लेना दिमाग में जिसने पढ़ रखा उसका प्रोपर रिविजन होना होगा फ्रेंड चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शांदार, अती उत्तम, उसके बाद अगर मैं बात करूँ, friends, वेदांग, किसकी बात करूँ, मैं वेदांग, वेदांग कितने है, शिक्स, छै वेदांग है, वेदों को भली भांती समझने के लिए इनकी रचना हुई, जै ये नाक से जोड़ा गया है, और कल्प, कल्प हाथ से जोड़ा गया है, जो हमारे रिच्वल्स है, उसकी बात करता है, ये वेदांग, उसके बाद में बात करें, निरुक्त, निरुक्त कान से है, यानि कि सब्दों की व्यत्पती कहां से हुई है, ये जानने के लिए, जो भावाद है छन्द छेकह ठाथ है जो स्मदीत है यह हो गया शिक्षा हो गया जो नाक से बढ़Te हो गया कल saying keeping बढ़े है अर्ट कांसे सम्दीत हो गया निर्ठ चन्द हो गया पाऊंसे हो गया आंग से एक और कौन सा बच गया विदे को एक, दो, तीन शिक्षा, कल्प, निरुक्त, चंद, जोतिस इसके बाद एक और कौन सा बच गया याद करोगी जल्दी आंग से और वेरी गुड व्याकरण व्याकरण हो गया मुक से ग्रामर ये था व्याकरण व्याकरण हो गया मुक से चीक है ना व्याकरण किस से हो गया मुक से हो गया तो एक, दो, तीन चार, पांच, चैह हो गए चैह वेदां हो गए तो आप से पूछा जा सकता है कौन सा संबंदित किस्प हमारे बोडी पार्ट से है किस्मी क्या है तो ये एक revision के तोर पर आप याद रखना है ठीक है friends चलो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत शानदार याद रखोगे ये चलो बहुत बढ़िया उसके बाद हम बात करें कुछ universities हुई है आपको पता है कुछ पराचिन university है जैसे नालंदा university हुई है बिहार में ठीक है बुद्धी जम के लिए नालंदा university आपसे पूछा जा सकता है आपको पता है बहुत धरम चोथी संगीति में दो भाग में बंट गया था हीन यान और महायान में तो नालंदा university में महायान बुद्धी जम को पढ़ाया जाता है चीक है ना पढ़ाया जाता था और वल्लभी यूनिवस्टी है जो गुजरात में वल्लभी यूनिवस्टी है उसमें कौन सी है उसमें हीन यान को पढ़ाया जाता था हीन यान बुद्धी जम को याद रखना जो चोथी संगीति में दो भाग में बंट आता हीन यान और महायान नालंदा university में महायान बुद्धी जम को यूनिवस्टी में इन यान बुद्धी जम को पढ़ाया जाता था और एक tan burada university हुए ए मेडिकल साइंस के लिए बहुत अच्छी सुद्धी मेडिकल साइंस के लिए और यह यह university है नो नपको पता है इसी university के अंदर यह के अपने पढ़े थे चानक के जी भी पढ़े थे चीक है जीवक जी बीसी के स्टूडेंट थे तो तक शिला एक काफी अच्छी यूनिवसिटी और मेडिकल साइंस के लिए जानीमानी यूनिवस्टी चीक है यह भी आपको जान रखना है चीक है फ्रेंट्स चलो और उसके बार में 1953 में स्टापना होई और 1956 में स्टैचूटरी बोडी बनी यह हमने बात कर ली है और इसका काम क्या है फंडिंग करना ठीक है कोडिनेशन बना के रखना यह सारा काम है इसका एजूकेशन को बढ़ावा देना यह सब काम है यूजिसी का उसके बाद में अगर हम यूजिसी के यूजिसी देता है और आपको पता है वह जनल जो उनकी ग्रेडिंग करता है जबकि जो एन बीए है यह भी एक्रिडेशन का काम करता है और इसकी फुल फॉर्म निकला लिख देना नीचे कॉमेंट बॉक्स में और एन बीए क्या करता है कि इसको एक्रिडेट करता है जो ट technical को accredited कौन करता है? NBA करता है जो Washigoten Accord का full member है ये भी आपसे पूछा जा सकता है NBA Washigoten Accord का क्या है? Full member है इसको भी आप जान रखना चीक है? याद रखोगे? चलो बहुत बड़ी है ये सारी बातें याद रखना है UGC को इससे जोड़ लो से और आप मुझे यह भी बताओ इसमें कौन कौन सी स्टैचूटरी बोडी है यह आप बताना आप जानते हो ना समिधानिक निकाई होते हैं फिर एक्स्ट्रा कॉंस्टिटूशनल बोडी जो होते हैं उनको दो भाग में बाढ़ते हैं स्टैचूटरी बोडी इसको सांविधिक निकाई बोलते हैं और एक्जीक्यूटी बोडी इसको कार्यकारी निकाई बोलते हैं जैसे निती आयो एक्जीक्यूटी बोडी है इस तरह से यह सारी बाते आपको देखनी है और मुझे आप कोमेंट बॉक्स में बताना कि कौन कौन सी बोड़ी है चलो बहुत बढ़िया उसके बाद में डी एसी की बारे में बात करते हैं डिस्टेंस एजुकेशन काउंसिल के बारे में बात करते हैं डिस्टेंस एजुकेशन काउंसिल और आपको पता है डिस्टेंस एजुकेशन काउंसिल के बाद क्या बन गई वो अभी क् बताना distance education council थी वो distance education bureau कब बनी ये भी मुझे आप बता देना चीक है चलो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया उसके बाद रुशा रास्चिय उस्तरशिक्षा अभियान रुशा चीक है ना रास्चिय उस्तरशिक्षा की बात करेगा ये और रुशा की स्थापना आप से पु कि और एक है SSA सर्विस उस्तरशिक्षा अभियान इसकी स्थापना बताना कब होई s ये ये आप बताओगे का आप बताओगे चलो मैं ये बता देता हूँ DPPP की updated है ये छीक है और इसकी full form आप बता देना रहे हो दिमागी हिल जाएगा अरे दिमाग नहीं हिलेगा और है ना याद रख लोगे चलो बहुत बढ़िया अटल भ्यारिवाज पेज़े के टाइम थी यह थोड़ा सा बता देता हूं आपको अब याद आया कुछ आ गया होगा ना चलो बहुत बढ़िया उसके बाद अगर हम बात करते हैं फ्रेंड्स उसके बाद हम बात करें जो यू कुछ लेते हैं तो यह सारी बात यह से हैं तो आपको याद रखना है वसी यूनिवर्स्टी एक्जीक्यूटी हैड होते हैं यह सब इनकी वसी न्यूक्ती कौन करता है एक तरह से चांसलर करता है और एक बात और बता मुझे Central University जो है Central University उनका विजिटर कौन होता है जितने भी हमारे केंद्रिय विश्व विजिटर विजिटर है वह होते हैं प्रजिडेंट याद रखना प्रजिडेंट रास्टर्पति केंदरिया विश्वविद्यालय के जो हमारे विजीटर हें वो कौन होते रास्टर्पति होते हैं यह बात भी आप जयांड रखना और да दिम्ड युनिवस्टी क्या होती है radio इसको बनाते हैं कोई भी इंस्टीट जो अपने चेतर में विशेश्च कार्या कर रहा हो उसका यूजी सी तो रिकमेंड करती है कि इसको उनिवस्टी का दर्जा दिया जाए और सेंट्रल गर्मेंट उसको दर्जा देती है याद रखना उल्टा मत कर देना रिकमेंड कों करत याद रखो कि चलो बहुत बढ़िया उसके बाद हम बात कर सेंट्रल युनिवस्टी आपको पता है पार्लियमेंट के तहत बनती है और स्टेट युनिवस्टी जो होती है वो लेजिसलेटिव असेंबली से बनती है क्योंकि डिम्ड का तो आपको पता लग गया कि मतलब वो उसको बनाते हैं विदान सभा से उनको पावर मिलती है यह बात आप ज्यान रखें और जो स्टेट युनिवस्टी होती है स्टेट युनिवस्टी जो राज्य विश्व विद्यालय होते हैं उनके जो चांसलर होते हैं वो कौन होता है बताओ स्टेट युनिवस् अब रहते हैं और यह विजीटर के तोरे भी होते हैं स्टेट यॉनिवस्टी के चीक है गवर्नर यानि कि राज्यापाल इस बात को ध्यान रखना यह कई बार कन्फ्लिक्ट हो जाता है यह चल रहा है अभी न्यूज में चल रहा है वैस्ट बंगोल की विधानसभा ने कुछ इस बिल भी पास किया है इस मुद्दे पे उस पे भी थोड़ा कॉंफलिक्ट चलना है ठीक है तो याद रखना हिए उनिवस्टी की चांसलर है वह कौन होते हैं गवर्नर होते हैं इस बात को आप ध्यान रखें तो और एक बात और कि जो स्लेबस वगेरा है उसको अथेंटिक कि लगबग सारी बाते एक बार रिवाइस कर लिये फटा-फटे का ओनी है क्या आता है फटा-फट अमने taraf 1813 से एक बार फिर यगवाइंड करना क्या-क्या बाते इं Первी में बात की पर 335 प्र ने थोड़ा पाने पीलो हुँ पायं ऑप इडैंवें कि अना अठारा सो पैंतिस की बात की रिमाइंड करो फटा फट अठारा सो चोपन की अठारा सो सतावन की चीक है उसके बाद 1902, 1904, 1906, उसके बाद 1925, उसके बाद 1948, उसके बाद 1950, 53, उसके बाद 1952, 53 के बाद 1967-66, उसके बाद 1968, उसके बाद 1986, उसके बाद 2020, पूर 1902 में की बात भी गियी यह maximum बाते कवर कर ली UGC के बारे में भी बात कर ली नैक के बारे में बात कर ली अब NCRT कब सापना हुई यह comment box में बता दूए ऐसे factual information तो आपको बताई है NCRT इपाट साला यह तो बताई दोगे आप अरे बता दोगे ना इतना सारा इसको एक बार देख जाना तो थोड़ा confidence रहेगा कि मैं यह सारी चीजें देख के आया हूं और सारा खेली तो confidence का है अगर अच्छा confidence है तो सब बहतर होगा तो मैं information लास्ट में देता हूं कि play store में अपनी अपनी एप है जिसका नाम है swmg success with mukesh गोयल यह अपनी एप है प्ले स्टोर में इसमें पेपर वन का crash course चल रहा है जो जून दो 2022 वाले के लिए crash course चल रहा है इस crash course को आप जोइन कर सकते हो friends अपनी चित को शांत रखें और चीजों को concentrate होके एकागर होके सुने किसी भी तरह की tension ना लें please मेरी request आपसे अगर tension लोगे तो बहुत खतरनाक हो जाएगा और जो आपकी त्यारी है वो खराब हो जाएगा आपकी त्यारी बहुत अच्छी है अब सारा झाल